दादी को याद आता है मेरी अइस्क्रीम खाने की वज़ा अब आधा बेर नुघणा के अब श्युक्वलोग आज व्लोग की सुरुवात करहें नास में देख़ी दिखने वाला है पंदर दिसे मेरे घर में मरपक चल रहा था और पीतर पक चल रहा था और आज उसका लास्ट दिन है आज दादा जी को पूरे तरह के से मतलब पूरा डिस बना करके पूरे उनको दिये हैं और वो अभी खा रहे हैं तो चलिए अब दिखा दिमा आप लोगो मैं बता देती हम सारा डिस क्या है बड़ा है जिसका सबजी बना हुसी का च्छना हुआ है ये और कदू बरबटी की सबजी दाल चावा लाल भाजी मस्रूम पूरी खीर बरा की सबजी और पानी दोना पत्तल में इसलिए दिये हैं कि दादी का कहना है कि दोना पत्तल से मतलब उनको मिल जाता है खाना और थाली सब से देने से थाली को टोरी से देने से उनको नहीं मिलता है खाना तो दादी की रात में कैमरा बॉय बना था तो नहीं खा पाया था तो अभी आनन्द ले रहा है अब पूरा को इत्ता बड़ा को बाप रहे इत्ता बड़ा को अकेले खा गया बशादे सब खाएंगे घर प्या भी अरे पापी पेट पना ब्रेक्पास्ट कर रही हूं और दादा जी दू ध लखा रहे हैं हम दोनों कोई लाथी पोर्टी खा रहे हैं लाथी बड़ी बनाई थी तो बड़ी का दाना का बड़ा में लपेट के अ हुआ है यह त्थ का राकाटिय को पूर्ड एक कुछ नहीं कृत्पजी पूरा कर दो पक्तिक रूं विद्य इसे इसे तारहा कुछ मैं की और उसके बाद लेट से नहीं मतबद साड़े बार बजे नहां कर रहाई और अभी अप्टर ब्रेफ परस्ट की अब बज रहे दो और मैं खाने जा रही हूं अपना खेचड़ी ले तो लेती हुँ मैं इसको खांगे इसको खांगे लेकिन फीला वाला को अलग कर दी फीला नहीं खाना मुझे भाजी सही है मसरूम है इतना जादा खाली बे आख पंदर जा रही है भाजी खाओ भाजी ब्रड़ बनाओ सुस्क रहो मस्क रहो भाजी खाओ सर्क भाजी लाल भाजी खाओ अजानक से खा गई टाइमिंग एक ज्यादा हो रहा है तो अराम करने वाली हूँ शेलाव कुछ नहीं थोड़ी देर सो लेती हूँ एक दम भी अच्छा लगा है पुरा सर्दी सर्दी पुरा यहां से यहां कर पुरा सर्दी सर्दी सा लग रहा है और आज घर में इतना जादा सब्जी बना था मेरे को लगता है बटकर की सब्ची फीर सारा कुछ देखे मम्मी जो बनाई हो मताब मेरे घर में सब खाना बनता है चार पास दिनका एक भी बढ़ा देते हैं अभी बाम लगा लेते हैं इसको को लगाता है रात में इतना लगाने का मन वह था इधर इधर क्योंकि मेरे राइड साइड ही जर्द होता है आइस की वज़ा से ऐसा अभी टाइम हो रहा है चार बज रहा है और अभी सो कर उठ नहीं हो और सभी कोई सो रहे था गर में सब और अभी पिछे का व्यूज देखिए हमेशा की तरह आती सुंदर और अभी चलती हूं बुड़ी बाता के पास और देखते हैं उसका रियक्शन मुझे देखते हैं क्या बूलती है वो आज दादाजी होते तो साइड और हम लोगो खुशी होती जो भी हम लोगा जो मिला ह है सब दादाजी की वज़ा से हैं उनका तव्यत खराब था उनका मतलब टैंशर हो गया था उनको तो नहीं रहे हमारे बीच और मैं तो देखी भी नहीं अपने दादाजी को जो फोटो में देखी हम वही गुडी गुडी को लगा नहीं तीना तो कंचंच सो कले आते टेश वाय जाल आदी है आए है इलता हादा वादाओ है टीट है घट को लिव लो जीवा तिन अची के डीजतने भी दूसर लख आये हम यह वार रहसर दीभिगार में पलेटीए को परकी कुछिए है को पह्म मैं बता दो के भी हम लोगी वन्स की हैं, बताब दादा जी इनके पती का जब देथ हुआ था तो साय तक 2013 में देथ हुआ था जब मैं अम्भीकापुर में थी फर्स टियर में थी मैं तो जब दो ही नोग रहते थे इन लो पाफी अच्छे सा रहते थे तो हुआ क्या बताब दुर्गापूजा पूजा चल रहे थे अ forearm आने वार्भीकापूज़तल का देथ। thank भाुजा βोलें थे ओंदे हुआ and सबस्क्राइब पुजा निशा दीडि मैं दीशा दीशा है , घर हैं थाउय जोनुटेव्टे थे ठीवेल में पूझा करते थे तो वैसे इनका भी डर लगता है हम लोगों की कुछ फेस्टिवल ऐसे सेल्वेट करते रहते हैं मंझे साधी होते रहता है या फिर घर कोई साभी फंक्षन बड़ा से दर्स लगता है कि यह कहीं चल जाएं इसलिए हम लोगे से क्यार करते हैं अच्छे से ठीक रहें जिंदा रहें काफी देर तक दिन तब और जीवीत रहें अभी जात प्रा जात हो मां अचिस बुलती हैं अभी खाणा बढ़ रहें यह देखो एक किसको बूलते हैं काला दाल उर्द का दाल दादी आज क्या था अज पितर पट दादाजी को बहुत याद कर रहे हैं हम लोग दादी को याद आता है चाहाँ दादटी का याना रहे है जोरो सोरो से है कि रही गितना साल हो गया दादटी ह्द्र है 2015 साल Master Chief देखे भी लिंगे भी देखे भी लिए रफहरने की फियकी अप यह अज आर चार स्य चार कदी अपनर पह्षने इस नहीं है और आद द्रहस क्सरा आद दो पदू और बर्वटी और चार बचे फोर में आउ ती इन्ठो बना था सब्जी और सेटो का भदी और बर्वटी और दाल आप लोग तो देखी लिए हैं कि नहीं क्या पता था अभी का खाना में बता हो दादी क्या बन रहा है उड़त का दाल और राणी का चट्री चोका अब अब लकडा का चट्ली वाबा वाब उसको किसे पसाया से बोचेह रहा है मतब आभी आपको दिखाती हूं वुरुषिये दाल के साथ बीना ब्रेक वाला दाल है वो ऐसे आपको चावल के माड से इसको रखे है इसी पहले के लोग एही खाते थे मैं भी खाकर दिखाती हूं यह है अमारी लकडा और साफी खटा रहता है इसका फूल को भी खाते हैं और देखिए महले के लोग यही सब खाते थे और दादी आज बढ़ा ही अपने लिए और मैं इसको बहुत मेरे फितों सालों बाद इसको खारी हूं इसको खटा मीधा दादी का आलू देखो पूरा सजो सजो के रखे रहती है अपने रूम पे तो अभी इसके पलंग से लेकर आ रही हूं और यह आलू कैसे हो गया है अभी टाइमिंग हो रहा है नौ पंद्रा और मैं खाना खाली हूं जल्दी घर पे सभी कोई खाली है सब अपने बैड पे चले गए सोने के लिए बहुत दिनों बाद मैं खाना खाई आज दाल चावल आलू चोखा लगड़ा की चटनी प्योर देशी गाउवाली आप चावल दाल क्या पता मेरे पेट को पसंद आती है नहीं आती है कल मॉर्निंग में या नाइट के बारे बज़े तक पता चल जाएगे क्यों मैं एक दम ही नी पाचा पाती हूं आप लोग को पता है मेरा रूटीन कैसे चल रहा है अभी का खान पान पूरा दलिया और फूट हुआ है सारा कुछ वीरासत में मिला है हम लोग को आज की वीडियो काफी अच्छी लगी हूई अच्छी लगी तो लाइक कमें सब्सक्राइब करना ना बुलिएगा और देग मैं पूरे सर्दी से एक दम मैं तो पर में ठी सो भी नी पार थी इतनी ज्यादा सर्दी पापा दवा लेकर रहा है मेरे लिए गोली और ये विश सेंट लेने वाली तब मेरी जान में जान आई है और अभी मैं जान हूँ सोने के लिए मिलती हूँ आको नेक्स वीडियो में और प्लिस मुझे इंस्टाग्राम फॉलो कर ले जीगा कंचन ओफिसिल 68 के नाम से अभी के लो झाले